बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर प्रेपरेशन तो है ही नहीं, कैसे एग्जाम दे, तैयारी नहीं हुआ है, अप टू द मार्क नहीं है। मेरी बातों को कान खोल के दिमाग से सुनना। आईसीएआई तीन घंटा देता है पेपर लिखने के लिए, और आप तीन साल पहले पढ़े हो, छह महीना पहले पढ़े हो, एक महीना पहले पढ़े हो, या ये दो तीन दिन में पढ़े हो, या वन पॉइंट फाइव डे में पढ़े हो, आईसीएआई वो पेपर में नहीं पूछता है कि यार तुमने पढ़ाई कब करके आया, नहीं पूछता है। वो पूछता क्या है पता है कि हाँ मेरा ये क्वेश्चन है, इसको आप लिख दो, सही रहा तो टिक, गलत रहा तो रॉन्ग, राइट। क्या फर्क पड़ता है तुमने पहले पढ़ा, पहले प्रिपेयर किया, नहीं किया, क्या फर्क पड़ता है, किसको पता है? आईसीएआई को पता है। क्या पता तुम जो भी अभी पढ़ रहे हो और पूरा फट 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 करके कवरेज कर लिया और एग्जाम में लिखा राइट हुआ, पास हो गया। तुम खुद से एज्यूम कर रहे हो कि यार मैं अभी ये लास्ट डे में पढ़ूंगा, नहीं पढ़ पाया, नहीं कंप्लीट हुआ तो मेरा नहीं क्लियर होगा। अपने आप से अजम्पशन, क्या ये सही है? क्या ये सही है? नहीं, सही नहीं है। सो, मेरा ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है तुम लोगों से, सबसे, जिसका भी प्रेपरेशन नहीं हुआ है, अभी गिव अप मत करो, अभी गिव अप मत करो, अभी प्रिपेयर करो। और अभी, अ, जो भी मेरा लास्ट डे रिवीजन प्लान है सारे सब्जेक्ट्स का मैं दे रहा हूँ, ले लो और उसके बेसिस पे प्रिपेयर करो, चाहे कोई भी लेवल है तुम्हारा, फाइनल, inter, foundation, सबका स्टडी प्लान हमसे लेके उसको फॉलो करो। और बस यार तुम्हारे पास कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए मान लो टू आवर्स में अलोकेट कर रहा हूँ या किसी के लिए फोर आवर्स अलोकेट कर रहा हूँ, मतलब समझना है कि हाँ मेरे को इसी आवर्स में करना है। अगर एक चैप्टर में मान लो तुम्हारे प्रोफेसर ने दस सम दे रखा है या बीस सम दे रखा है या पचास सम दे रखा है, तो जो भी है मैंने टाइम अलोकेट कर दिया कि हाँ इतना आवर्स उसको देना है, बस उसमें ही करना है। क्या होगा, सारा सम्स कवर नहीं होगा, मेन मेन सम्स कर लेंगे, क्विकली क्विकली देख लेंगे, कॉन्सेप्ट्स देख लेंगे, है ना। एक चैप्टर करने से अच्छा है कि एक सब्जेक्ट में दस चैप्टर है तो सबको फटाफट फटाफट जो भी मैंने टाइम अलोकेट किया उसमें देख ले। हो सकता है, पॉसिबल है, बहुत लोगों ने मेरे आंखों के सामने किया है और करते हैं लोग। सो, अगर तुम अज्यूम कर रहे हो कि नहीं हो सकता, जो टाइम बचा है उसमें तुम्हारा लॉस है, तुम अगर बात का कुछ सोच रहे हो या तुम अपना ये सोच के बेस्ट नहीं दे रहे हो, तुम एग्जाम दोगे, यू आल्सो नो कि you are going to sit for the exams, right, अगर दे रहे हो तो, बट रो रो के दे रहे हो या कॉन्फिडेंस कम करके दे रहे हो, जितना इंपॉर्टेंट प्रिपेयर करना है, पढ़ना है, उतना इक्वली इंपॉर्टेंट कॉन्फिडेंस है। अगर तुम पढ़ रहे हो और पूरा कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ रहे हो कि यस करना है, कर रहा हूं, अच्छे से कर रहा हूं, that is more important. So अभी से फ्रॉम दिस पॉइंट।
प्रिपेयर करो, जो भी टाइम है सफिशिएंट है और उसमें हंड्रेड परसेंट होगा, ये बिलीव करो because belief is so important. तुम्हारे पास थ्री आवर्स होगा एग्जाम में पेपर राइट करने के लिए, ठीक है। और अभी से फॉर इंस्टेंस तुम्हारे पास हर सब्जेक्ट में 1.5 डे रहता है, उसमें अपना पूरा जान लगा दो, ठीक है। नवंबर में एग्जाम्स है और उस जो भी पढ़े हो एकदम अच्छे से, पूरा अच्छे से कंप्लीट करके पढ़ के चले जाओ और थ्री आवर्स में अच्छे से लिख के आ जाओ, बस यही स्कोप है। देखो दो चीज होता है, एक तो तुम अज्यूम कर ले तो तुम्हारे पास नेक्स्ट अटेम्प्ट का ऑप्शन है, तो फिर गेम ओवर हो गया, बिकॉज वो माइंड में आ गया ना कि हाँ भाई मेरे पास तो नेक्स्ट अटेम्प्ट का ऑप्शन है, तो फिर नहीं पढ़ाई होगा। बट अगर तुम मान लो, अगर तुम अज्यूम कर लो कि नेक्स्ट अटेम्प्ट तो है ही नहीं, इसी बार करना है चाहे जो हो जाए, सो, इसी बार करना है, तो तुम 1.5 डे को भी 15 डेज बना सकते हो। एक ही सजेशन दूंगा, हमारा 1.5 डे का प्लान सारे सब्जेक्ट का फॉलो करो और उसी को समझो कि हाँ कुछ लोग के लिए तो यार 15 इयर्स, कितने सारे लोग हैं जो 10 इयर्स, 5 इयर्स, 15 इयर्स से एग्जाम दे रहे हैं, तो अभी तक तो उनको क्लियर हो जाना चाहिए। अगर टाइम फैक्टर मैटर करता है तो तुम ये तो समझ रहे हो टाइम फैक्टर ज्यादा मैटर नहीं करता है, ठीक है। कम टाइम में भी बहुत कुछ किया जा सकता है, सोच का फर्क है, सोच का, है ना। सो, समझो कि अलग-अलग कैटेगरी के लोग होते हैं मार्केट में, है ना। कुछ कुछ करते हैं, कुछ बहुत स्लो होते हैं। It's it's all about here. अगर तुम यहाँ पे अपने आप को ट्रेन कर दिया ना कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, इतना मैं कर सकता हूँ, तुम्हें क्या पता है क्या? बहुत सारे लोग पहला पेपर देते हैं और उसको लगता है कि हाँ एग्जाम्स अच्छा नहीं किया, अब छोड़ देते हैं, और पता चलता है बाद में उसी पेपर में एग्जाम्पशन आ गया। तो तुम जैसा सोच रहे हो क्या वो वैसा ही होगा? ऐसा है नहीं। तुम सोच रहे हो कि यार ये वन टू डेज में क्या होगा, बट क्या पता तुमसे हो जाए और तुम डिजर्विंग थे होने के लिए। मेरा मैसेज ये है इस वीडियो में कि मेरे पास जो टाइम है वो मैं मानता हूं कि वो सफिशिएंट है मेरे लिए, क्योंकि मैं टैलेंटेड हूं, मैं यूनिक हूं, मैं पावरफुल हूं और मैं पक्का करके दिखाऊंगा। ये एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। इसको देखने के बाद मेरे को कमेंट करके बता देना कि हाँ सर मैं प्रॉमिस करता हूं, चाहे जो हो जाए मैं लड़ूंगा, मैं जीतूंगा और मैं हंड्रेड परसेंट करके दिखाऊंगा और हर एक एग्जाम मेरा बेस्ट एग्जाम होगा। अभी से उठो, तैयारी करो। तुम्हें क्या करना है अभी से लेकर एग्जाम तक, तुम्हें बस मेरा रिवीजन प्लान फॉलो करना है हर सब्जेक्ट का। एक तुम्हें केवल अपना जो बेसिक नेसेसिटी होता है कि खाना है, पीना है, सोना है, सोना इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली तुम फाइव टू सिक्स आवर्स का स्लीप लेने वाले हो। उसके अलावा ठीक है एक घंटा बेसिक नेसेसिटी को दे दो, तो सिक्स सेवन आवर्स का मैक्सिमम तुम इधर उधर कुछ करो, सो और बाकी काम, और बाकी पूरा मन लगा के देखो। दो तरह से पढ़ाई होता है, एक रो रो के और एक हाँ अच्छे से खुश होके कॉन्फिडेंस के साथ। सो मेरे को ये सेकंड कैटेगरी चाहिए और करो, कर सकते हैं हम लोग, अभी भी हमारे पास टाइम है और हम पक्का जीतेंगे, ये विश्वास लेके स्टार्ट करो। All best, bye bye.